नमस्कार, My Dish My Zayka dot com में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे papad ki sabzi. अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर साइड में दिए गए बेल बटन को प्रेस करें और लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें। ये सब्जी एक बहुत ही ईजी और सिंपल रेसिपी है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे दो papad लिए हैं, आप चाहे तो तीन या चार papad ले सकते हैं। एक कटा हुआ प्याज, दो कटे हुए टमाटर मैंने यहाँ पे लिए हैं, एक कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया पत्ता, एक चौथाई चम्मच नमक या स्वाद अनुसार नमक लेंगे, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर, दो पिंच हींग, एक चौथाई चम्मच जीरा और दो बड़े चम्मच सरसों का तेल, छः सात लहसुन की कलियां जिन्हें मैंने यहाँ पर कूट के रखा है। आप चाहे तो गार्लिक जिंजर पेस्ट भी यूज कर सकते हैं। और डेढ़ गिलास मैंने यहाँ पे गर्म पानी रखा है। सबसे पहले तवे को गैस पे रखेंगे और गैस को ऑन कर देंगे और इसके ऊपर papad को इस तरह से घुमा घुमा कर और हम सेक लेंगे। आप चाहे तो papad को डायरेक्ट गैस पे भी सेक सकते हैं। बस papad को सेकते हुए वक्त थोड़ी सी सावधानी रखें, papad को तुरंत उलट पलट करते रहें जिससे कि वो जले नहीं। और तवे पे अगर आप papad सेकते हैं तो बहुत ही अच्छे से सिक के तैयार हो जाता है। पैन को गैस पे रखेंगे और ऑयल डाल देंगे। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा तो हम इसके अंदर जीरा डाल देंगे, हींग भी डाल देंगे और जीरे को ब्राउन होने तक पकने देंगे। जीरा ब्राउन हो चुका है तो अब हम इसमें कटे हुए प्याज डाल देंगे और इन्हें मिक्स कर देंगे। प्याज को एक से डेढ़ मिनट के लिए भुनने देंगे। तो डेढ़ मिनट हो गया है। अब हम इसके अंदर कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे और साथ में लहसुन भी डाल देंगे, मिला देंगे और प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक पकने देंगे। बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे। एक कटोरी के अंदर हम मसाले डाल देंगे तो लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर, नमक। नमक डालते वक्त ध्यान रखें कि papad के अंदर ऑलरेडी नमक होता है। एक चौथाई चम्मच हमने जो जीरा पाउडर लिया था उसे भी डाल देंगे। थोड़ा सा पानी डालकर इसका हम पेस्ट बना लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारे प्याज अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। तो मसाला इसमें डाल देंगे और इसे मिक्स कर देंगे और इस मसाले को डेढ़ से दो मिनट के लिए अच्छे से पकने देंगे। जैसे ही मसाला पैन से अलग होने लगेगा, ऑयल दिखाई देने लगेगा तो हम इसमें टमाटर डाल देंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमारा मसाला है लगभग तैयार हो चुका है, पक चुका है। तो अब हम इसके अंदर टमाटर डाल देंगे और इसे मिक्स कर देंगे।
टमाटर को अच्छे से मिला दें और टमाटर को सॉफ्ट होने तक हम पकने देंगे। तो आप देख सकते हैं हमारे टमाटर अच्छे से पक चुके हैं और मसाला भी पूरी तरह से रेडी है। तो अब हम इसके अंदर क्या करेंगे कि पानी डाल देंगे। जो हमने डेढ़ गिलास गर्म पानी करके रखा था उसे डाल देंगे। तो दो papad की सब्जी के लिए इतना पानी परफेक्ट है। अगर आप ज़्यादा papad की सब्जी बनाते हैं तो आप थोड़ा ज़्यादा पानी यूज करें। इसे मिला दें अच्छे से। हमारा पानी ऑलरेडी गर्म था इसलिए हमें इसे बॉईल करने की ज़रूरत नहीं है। अब हम इसमें papad डाल देंगे। तो मैंने papad को इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में तोड़ के रखा था, तो इसे डाल देंगे और मिला देंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे डेढ़ से दो मिनट के लिए ही पकाएंगे, क्योंकि papad है ऑलरेडी सिका हुआ है तो हमें इसे बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं होती है। सिर्फ papad सॉफ्ट हो जाए तब तक ही हम इसे पकने देंगे। तो आप देख सकते हैं papad है वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं और ये हमारी सब्ज़ी बनके तैयार है। papad की सब्ज़ी में थोड़ा सा इस तरह से पानी दिखना ज़रूरी होता है, क्योंकि जब papad की सब्ज़ी ठंडी होती है तो ये बाद में गाढ़ी हो जाती है। तो ये हमारी सब्ज़ी बनके तैयार है। हरा धनिया पत्ता डाल देंगे और आप चाहे तो इसे सर्विंग बाउल में निकालें या फिर ऐसे ही रखें। आप इस सब्ज़ी को रोटी, चपाती, पराठा किसी के भी साथ में खा सकते हैं और ये एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। आप इसे जब चाहे बना सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर साइड में दिए गए बेल बटन को प्रेस करें और लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें। धन्यवाद।